नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Dutta Reading Point में। आज हम डिस्कस करेंगे सामाजिक विज्ञान 10th class भूगोल का चैप्टर नंबर थ्री कृषि के प्रश्न उत्तर। इससे पहले हम इसके पार्ट वन पार्ट टू में इसकी थ्योरी पढ़ चुके हैं। आज हम हल करेंगे क्वेश्चन आंसर। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको और भी वीडियोस मिल सकें। तो सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे चैप्टर का नाम है, तो आप देख सकते हैं भूगोल कक्षा दस अध्याय तीन और ये एग्रीकल्चर कृषि। इससे पहले मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, अब एक बार समराइज़ कर लेते हैं किस तरह से क्वेश्चन आपने चैप्टर पढ़ा और किस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहले हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली या फैक्ट। चलिए चलते हैं। भारत सबसे अधिक फलों और सब्जियों का उत्पादन करता है। क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा कौन उत्पादन करता है, तो भारत। रोपड़ कृषि में एक लंबे चौड़े भूखंड पर एक एक ही फसल बोई जाती है। भारत में चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला इत्यादि प्रमुख रोपड़ की फसलें हैं। पूछ लेता है कोई दो रोपड़ की फसलें बताइए, तो आप लिख सकते हैं चाय, कॉफ़ी, रबड़, गन्ना, केला। भारत में मुख्य रूप से चावल, गेहूं, मोटे अनाज, दालें, दलहन, चाय, कॉफ़ी, गन्ना, तिलहन, कपास, जूट इत्यादि फसलें उगाई जाती हैं। अब हम बात करते हैं रबी की फसलें, यानी कि मैंने तो बताया था कि रबी की फसलें वे फसलें होती हैं जो अक्टूबर नवंबर के मध्य में बोई जाती हैं और ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के बीच में काट ली जाती हैं। जैसे गेहूं, जौ, मटर, चना, सरसों आदि रबी की प्रमुख फसलें हैं। आप बता सकते हैं रबी कौन कौन सी फसलें हैं। खरीफ की फसलें देश के विभिन्न क्षेत्रों में मानसून के आगमन के साथ जून जुलाई में बोई जाती हैं और सितंबर अक्टूबर तक काट ली जाती हैं। जैसे चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, अरहर, मूंग, उड़द, कपास, जूट, मूंगफली, सोयाबीन, ये जो हैं आपकी खरीफ की फसलें हैं। अगला है, भारत में अधिकांश लोगों का खाद्यान्न चावल है। भारत चावल का चीन के बाद दूसरे सबसे बड़ा उत्पादक देश है, यानी कि चीन के बाद हम सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन करते हैं। ज्वार, बाजरा, रागी, मिलेट भारत में उगाए जाने वाले प्रमुख मोटे अनाज हैं। भारत विश्व में दालों में सबसे आगे स्थान रखता है, यानी कि सबसे ज़्यादा दालें हमारे यहाँ उगाई जाती हैं भारत में। नेक्स्ट है, भूमि को जोतने, बोने, फसलें उगाने, पशुओं को पालने की कला को कृषि कहा जाता है। पूछ लेता है एक नंबर में कृषि से आप क्या समझते हैं। निर्वाह कृषि क्या होती है? ऐसी कृषि प्रणाली जिसमें किसान अपने परिवार का पोषण करने के लिए उत्पादन करता है। इसमें परंपरागत कृषि उपकरणों तरीकों का प्रयोग किया जाता है, इसे निर्वाह कृषि कहते हैं। कर्तन दलहन प्रणाली, इसको बता चुका हूँ आपको, इसको स्थानांतरित कृषि, झूम की कृषि, कई नामों से जाना जाता है। कृषि की एक ऐसी पद्धति जिसमें किसान जमीन के टुकड़ों को साफ करके उन पर अनाज व अन्य फसल उगाते हैं और जब मृदा में उर्वरा शक्ति कम होने लगती है उस भूखंड को छोड़ दिया जाता है, फिर अन्य किसी पर नया खेत बना लिया जाता है। यानी जंगलों को काट करके आग लगा दी जाती है जिससे मिट्टी उपजाऊ हो जाती है, उस पर खेती करते हैं। कुछ कम खेती करने के बाद जैसे जैसे उसकी मिट्टी की उर्वरता कम होती जाती है और उसको छोड़ करके हम आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है गहन कृषि। इस पद्धति में अधिक उत्पादन के उद्देश्य से अधिक निवेश, आधुनिक उपकरणों, कीटनाशकों और उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, गहन कृषि कहलाती है। नेक्स्ट है रोपड़ कृषि किसे कहते हैं? एक प्रकार की वाणिज्यिक कृषि जिसमें विस्तृत क्षेत्र में एक फसल बोई जाती है, जिसमें अत्यधिक पूंजी निवेश व श्रम का प्रयोग होता है, रोपड़ कृषि कहलाती है। सबको बताया मैंने अभी, <clears throat> जैसे चाय हो गई, कॉफ़ी हो गई, है ना। सस्यावर्तन कृषि, भूमि की उत्पादकता उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए भूमि के किसी टुकड़े पर फसलें बदल बदल करके बोना सस्यावर्तन कहलाता है। यानी कि एक के बाद एक फसल, एक के बाद एक अन्य की फसलों को चेंज करके बो जाने को हम क्या कहते हैं, सस्यावर्तन कृषि कहते हैं। नेक्स्ट है चकबंदी क्या होता है? इसका अर्थ होता है कि बिखरी हुई कृषि जोतों अथवा खेतों को एक साथ मिलाकर आर्थिक रूप से लाभप्रद करना। यानी कि अगर आपके खेत अलग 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 हैं, उन सबको एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता है और ये सरकार के द्वारा किया जाता है, उसको बोलते हैं चकबंदी। अब आता है हरित क्रांति क्या है। इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा हमारे भारत की फसलों पर। यानी 1947 के बाद अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रभाव जो पड़ा हरित क्रांति का पड़ा। चलिए जान लेते हैं हरित क्रांति क्या है। कृषि क्षेत्र में अधिक उपज वाले बीजों का प्रयोग, आधुनिक तकनीकी, अच्छी खाद उर्वरकों का प्रयोग करने से कुछ फसलों विशेषकर गेहूं के उत्पादन क्रांति की वृद्धि को हरित क्रांति कहते हैं। यानी कि इसमें अच्छे बीजों का उपयोग किया गया, उर्वरक का उर्वरक का उपयोग किया गया, नई टेक्निक का उपयोग किया गया, है ना। और जिससे क्या हुआ कि गेहूँ बहुत गेहूँ की पैदावार में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो गई। इसको हमने कहा गया हरित क्रांति। सबसे अधिक प्रभाव जो पड़ा हरित क्रांति का वो पड़ा आपका गेहूँ पर। नेक्स्ट आपका आता है श्वेत क्रांति, यानी कि श्वेत मीन्स भूरी, यानी कि दूध के उत्पादन में वृद्धि के लिए पशुओं की नस्लों को सुधारना, आधुनिक तकनीक का प्रयोग करना, ऑपरेशन फ्लड इसी का प्रमुख कार्यक्रम भाग था। यानी कि ऑपरेशन फ्लड भी इसी को कहा जाता है। यानी कि इतना दूध के उत्पादन बढ़ाने के लिए यानी श्वेत क्रांति का लाई गई। चलिए अब हम कुछ क्वेश्चन देखते हैं। भारत की चार रबी की फसलों के, भारत की चार रबी की तथा खरीफ की फसलों के नाम बताइए। इसमें आपको बताया रबी में चना, मटर, गेहूं, सरसों, खरीफ में ज्वार, चावल, बाजरा, मक्का। गहन कृषि के दो गुण बताइए। चलिए आधुनिक अधिक उत्पादन के अधिक मात्रा में रासायनिक उर्वरक सिंचाई का प्रयोग करना, दूसरा होता है भूखंडों का आकार छोटा होने पर कई फसलों को उगाना, ये इसके दो विशेषताएं। सुनहरा रेशा किस फसल को कहा जाता है? बता चुके हैं, ये कहा जाता है जूट या पटसन को। रोपड़ कृषि की दो विशेषताएं बताइए, अभी बताइए तुरंत ही। रोपड़ कृषि व्यापक क्षेत्र में की जाती है और अधिक पूंजी और अधिक श्रम की आवश्यकता पड़ती है। चलिए, जैविक कृषि या कहें ऑर्गेनिक कृषि क्या है? प्राकृतिक तरीकों से कृषि उर्वरकों, कीटनाशकों का प्रयोग न करना जैविक कृषि कहलाती है। यानी किसी भी उर्वरक का प्रयोग नहीं किया जाएगा और कीटनाशक प्रयोग नहीं किया जाता है, उसको हम बोलते हैं जैविक कृषि, यानी खाद गोबर वगैरह से ही की जाती है, जिसमें किसी कीटनाशक का यूज नहीं होता है। अगला है कर्तन दहन कृषि विभिन्न देशों में किस नाम से जानी जाती है? जैसे मैंने आपको बताया कि अभी जैसे हमारे यहाँ जूम की खेती बोलते हैं। मैक्सिको तथा मध्य अमेरिका में इसको मिल्पा के नाम से जानते हैं, ब्राज़ील में रोका के नाम से, वेनेजुएला में कॉनको के नाम से और वियतनाम में इसको रे के नाम से, मध्य अफ्रीका में मसोलो, भारत में इसको जूम की कृषि या स्थानांतरित कृषि भी कहा जाता है। अलग अलग देशों में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। अगला है ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? अभी आपको बताया दूध उत्पादन वृद्धि के लिए, यानी दूध को बढ़ाने के लिए। रेशम उत्पादन के लिए रेशम कीड़ों का पालना कृषि का कौन सा प्रकार है? ये आपका होता है सेरीकल्चर, जैसे कि अभी टेंथ के बोर्ड के एग्जाम में भी आया हुआ था और आपके प्री बोर्ड था उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए अब बात करते हैं कि अगला क्वेश्चन है जीविका निर्वाह और कृषि वाणिज्यिक कृषि में क्या अंतर है। चलिए यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पर आपका है खेतों का छोटा आकार जीविका में, या खेतों का बड़ा आकार, परंपरागत तकनीकी उपकरण का उपयोग, या नवीनतम तकनीक का उपयोग किया जाता है, स्थानीय बाजार के लिए उत्पादन होता है और यह निर्यात करने के लिए उत्पादन होता है। इसमें दो या तीन फसलें होती हैं, यहाँ पर केवल एक फसल पर ही बल दिया जाता है। किसमें? वाणिज्यिक कृषि में, क्या है कि व्यापारिक कृषि में कह सकते हैं इसको। अगला क्वेश्चन है, अच्छा इसमें भी एक और पॉइंट था कि खाद्य फसलों की पैदावार पर बल और यहाँ गन्ना, गेहूँ, कपास पर अधिक बल जो सबसे ज़्यादा बिकती हो। अगला है भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है? भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्व क्या है? तो दो तेज जनसंख्या कृषि के कार्यों में संलग्न है, बताया था आपको। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है, ये भी बताया गया था। विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराना, भारत की प्राचीन आर्थिक क्रियाएं और पिछले कुछ शताब्दियों में कृषि कार्यों में क्रांतिकारी परिवर्तन देखने को मिले हैं, ये इसकी व्यवस्थाएं हैं। सरकार द्वारा किसानों के हित में किए गए संस्था सुधारों के नाम कोई दो नाम बता सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं दो पॉइंट कट गए तो आप नीचे पॉइंट देख लीजिए। यानी कि फसलों के समर्थन मूल्य का उचित निर्धारण करना और उनको प्रोत्साहित करना, मौसम संबंधी सूचनाओं को समय समय पर प्रसारित करते रहना कि किस तरह का मौसम हो रहा है, कृषि संबंधी नवीन तकनीकी औजारों आदि से संबंधित कार्यक्रमों को रेडियो पर दिखाना, ये इसकी विशेषताएं रही हैं।
अभी हम देख लेते हैं, एक यहाँ क्वेश्चन आता है कि विभिन्न फसलों के भौगोलिक दशाओं का वर्णन कीजिए, जैसा कि अभी पूछा गया था, यानी कि आपके टेंथ के जो दोबारा से प्री बोर्ड होगा उसमें गेहूँ और चाय का पूछा गया था। तो हम यहाँ देख लेते हैं सबसे पहले चाय के लिए, चाय जो है, चाय के लिए 20 से 30 सेल्सियस तापमान की आवश्यकता पड़ती है। फसल रोपड़ कृषि होती है। मिट्टी उत्तम जल निकासी वाली मिट्टी होनी चाहिए और वर्षा 150 से 2 सेंटीमीटर और इसकी जलवायु उष्ण आर्द्र जलवायु होनी चाहिए। और कहाँ कहाँ चाय होती है, ये आपकी आसाम, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में होती है। अगर 5 नंबर में आता है तो आप ये 5 पॉइंट लिख सकते हैं, 3 नंबर में आता है तो आप 3 पॉइंट लिख दीजिए, 1 नंबर में आता है तो 1 नंबर पूछ लेगा कि चाय के लिए कौन सी जलवायु की आवश्यकता होती है, या चाय का क्षेत्र कौन सा है, या चाय के लिए कौन सी मिट्टी चाहिए होती है, चाय कौन सी फसल है, या चाय के लिए कौन सा तापमान की आवश्यकता पड़ती है। तो आप यहाँ लिख, लिख, याद करके लिख सकते हैं। अब बात करते हैं रबड़ की। तो रबड़ के लिए टेम्परेचर चाहिए होता है, वो आपका होता है 25 से 35 सेल्सियस। ये भी एक रोपड़ की फसल है। इसके लिए वन मृदा की आवश्यकता पड़ती है, इस बनी मिट्टी में लगाया जाता है ये। वर्षा की आवश्यकता पड़ती है आपकी 300 सेंटीमीटर तक। जलवायु उसका, उसका जो मौसम होना चाहिए वो गर्म और आर्द्र जलवायु होनी चाहिए। कहाँ आपको मिले, सबसे कहाँ मिलती है रबड़? आपको केरल में मिलेगी, आसाम, त्रिपुरा, तमिलनाडु और कर्नाटक सबसे अधिक केरल में पाई जाती है। अब बात करते हैं मक्का। मक्का के लिए 21 से 27 सेल्सियस का तापमान चाहिए होता है और ये खरीफ की फसल है। जलोढ़ मिट्टी में अधिक पाई जाती है। वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर होनी चाहिए और विभिन्न प्रकार की जलवायु, यानी कह सकते हैं कि मक्का एक ऐसी फसल है जो पूरे साल बोई जाती है, इसके लिए विभिन्न प्रकार की जलवायु की आवश्यकता पड़ती है। वैसे तो ये बरसात के मौसम में अधिक बोई जाती है, उसकी एक्चुअल फसल है। ये कहाँ पाई जाती है? कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश के इलाकों में ही सबसे अधिक होती है। वहीं बात करते हैं गन्ना की। गन्ना को तो आप जानते ही हैं, 21 से लेकर 27 सेल्सियस तापमान की आवश्यकता पड़ती है। गन्ना एक खरीफ की फसल है, जलोढ़ व काली मिट्टी में अधिक पाया जाता है। वर्षा जिसके लिए होती है वो होती है आपकी 70 से 100 सेंटीमीटर वर्षा पाई जाती है और गर्म और आर्द्र जलवायु होनी आवश्यक है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक बोया जाता है। वहीं बात करते हैं चावल के लिए। चावल के लिए 24 सेल्सियस डिग्री की आवश्यकता पड़ती है और ये खरीफ की फसल है, जलोढ़ की मिट्टी में अधिक पाया जाता है और 100 सेंटीमीटर की वर्षा की आवश्यकता होती है। उष्णकटिबंधीय जलवायु की आवश्यकता होती है। पश्चिम बंगाल, पंजाब, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, असम, उत्तर प्रदेश में यह फसल अधिक बोई जाती है। अब बात करते हैं कपास की। 30 सेल्सियस टेम्परेचर खरीफ की फसल है, काली व जलोढ़ मिट्टी में पाया जाता है। इस काली मिट्टी के लिए इसको कपासी मिट्टी भी कहते हैं, बताया था मैं आपको। और 50 से 100 सेंटीमीटर की वर्षा की आवश्यकता पड़ती है। उष्ण और उपोष्ण प्रकार की जलवायु चाहिए होती है और ये महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब में कपास की खेती की जाती है। वहीं बात करते हैं गेहूं की। गेहूं एक मुख्य खाद्यान्न फसल है। 10 से 25 सेल्सियस टेम्परेचर की आवश्यकता पड़ती है और ये एक रबी की फसल है, जलोढ़ी मिट्टी में पाया जाता है और उगाया जाता है और 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा होती है। उष्ण और उपोष्ण जलवायु चाहिए होती है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार आदि राज्यों में फसल बोई जाती है। तो दोस्तों ये थे आपके मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न जो यहाँ से बोर्ड में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप अपने दोस्तों में शेयर करें। अगर कोई कमेंट करना चाहते हैं तो उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं जिस पर मैं गौर कर सकूं। और नेक्स्ट वीडियो जो होगी आपका अगला चैप्टर होगा चैप्टर नंबर 4, उसके पहले सबसे पहले हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, उसके बाद उसका चैप्टर का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।